Hello friends, welcome to Studybuzz. अगर आप किसी MBA एस्पिरेंट से बात करोगे तो वो हमेशा ये बोलेगा भाई XAT का जो पेपर होता है वो कैट से ज्यादा डिफिकल्ट होता है। और इसका रीजन ये है कि XAT में एक section आता है Decision Making, जो काफी ज्यादा मेक और ब्रेक section होता है। स्टूडेंट्स ने क्योंकि ये section कभी नहीं पढ़ा होता तो उनको पता नहीं होता क्वेश्चन किस तरह से अटेम्प्ट करने हैं। लेकिन मैंने खुद जब XAT exam को अपीयर किया था तो मेरे Decision Making में 99.80 percentile था। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं किस तरह से मैं ये percentile अचीव कर पाया एंड किस तरह से एक्सेलराइज जमशेदपुर की कॉल में इस पर्टिकुलर section ने एक बड़ा रोल प्ले किया था। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि ऐसे जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। अगर मैं XAT exam की बात करूं तो आप यहां पे देख पा रहे हो Decision Making के आपके सामने 21 क्वेश्चंस है, वर्बल के 26 एंड क्वांट के 28 क्वेश्चन, then GK के 25 क्वेश्चन आते हैं जो आपके कट ऑफ में काउंट नहीं होते। तो ये तीन मेजर section है जिसका स्कोर आपका काउंट होता है। और इसमें से जो सबसे यूनिक section है वो Decision Making, क्योंकि ये बिल्कुल डिफरेंट है और लोगों को बिल्कुल आइडिया नहीं होता इस section को अप्रोच कैसे करें। तो अगर मैं आपको बताऊं कि मेरी क्या सीक्रेट स्ट्रैटेजी रही थी जिसने मुझे 99.8 percentile लेने में अचीव किया, तो सबसे पहले हमें कुछ मेजर चीजें समझनी है। Decision Making जो है ना उसका ऑब्जेक्टिव क्या है। देखो, जब आप फ्यूचर में मैनेजर बन जाओगे किसी कंपनी के, तो भाई आप एज अ मैनेजर काफी सारे डिसीजंस लोगे और आपका ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए आप ऐसे डिसीजन लो जिससे मिनिमम कॉस्ट आए एंड मैक्सिमम आउटपुट आए, मिनिमम टाइम लगे, मैक्सिमम रिटर्न आए। तो आपने अपनी लाइफ में जितने भी एंट्रेंसेस दिए हैं उसमें आपने Decision Making डायरेक्टली और इनडायरेक्टली यूज किया है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप वर्बल का section देखते हो, क्वांट का section देखते हो, वहां पे आप Decision Making ही तो करते हो कि ये वाला क्वेश्चन मुझे अटेम्प्ट करना है, ये वाला क्वेश्चन मुझे अटेम्प्ट नहीं करना। तो इनडायरेक्टली आपको पता है इसका मीनिंग क्या होता है। अब मैं अगर डायरेक्टली बात करूं Decision Making की, तो Decision Making XAT में दो तरह के क्वेश्चन देता है, या तो वो आपको इंडिविजुअल क्वेश्चन देगा या फिर आपको वो ग्रुप्ड क्वेश्चन देगा। ठीक है, अब इंडिविजुअल और ग्रुप में क्या फर्क हुआ कि यहां पे आपको छोटा सा चार पांच लाइन का पैसेज होगा और उसके ऊपर आपके सामने एक क्वेश्चन होगा। ग्रुप में क्या होता है कि एक आरसी टाइप पैसेज होता है जिसमें थ्री टू फोर पैराग्राफ्स होते हैं एंड then उसके ऊपर तीन से चार क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, अब Decision Making पे मल्टीपल टाइप ऑफ क्वेश्चंस हमारे सामने बनते हैं। मेजर अगर हम आपको क्वेश्चन बताऊं किस टाइप के होते हैं यहाँ पे, तो आपके सामने एक तो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं जिसमें आपको भाई नंबर्स के साथ डील करना होता है, अलग-अलग सिचुएशंस होते हैं उसके साथ डील करना होता है। देन बिजनेस सिचुएशंस होती हैं जिसके ऊपर हमारे सामने क्वेश्चंस बनते हैं। देन भाई एथिकल प्रॉब्लम्स होती हैं कि आपकी कंपनी में आपका कोई फ्रेंड है जो भाई उतनी प्रोडक्टिविटी के साथ काम नहीं कर रहा, आप इस सिचुएशन को कैसे डील करोगे, या फिर कोई एथिकल डिलेमा है तो उस टाइप की प्रॉब्लम्स आपके सामने बनती है। या फिर भाई नंबर्स क्रंचिंग प्रॉब्लम्स बनती है जहां पे नंबर्स होता है, डेटा होता है और आपको डिसीजन लेने होते हैं किस तरह से हम करें। या फिर आपके सामने सोशल प्रॉब्लम्स होती है कि कोई आप ऐसी चीज कर रहे हो, कोई ऐसा प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हो जिससे भाई सोसाइटी को प्रॉब्लम है, एनवायरनमेंट को प्रॉब्लम है, तो आप किस तरह के डिसीजन लोगे। तो ये आपके सामने मेजर चीज रहती है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा चैलेंज ये आता है कि स्टूडेंट्स का Decision Making ना बहुत ज्यादा वीक इसलिए होता है क्योंकि इनकी एक्यूरेसी नहीं होती, और मेरी एक्यूरेसी इसलिए होती है क्योंकि मैं एक फाइव स्टेप प्रोसेस फॉलो कर रहा हूं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। तो मेरा स्टेप वन क्या होता है? मेरा स्टेप वन होता है रीड the case study. जो भी मुझे केस स्टडी दे रखी है, चाहे वो सिंगल क्वेश्चन की केस स्टडी हो या फिर वो भाई आपको तीन चार पैराग्राफ के उसको रीड करके उसके माइंड में नोट्स बना लो, उसकी ऑब्जर्वेशन कर लो। देखो नोट्स बनाने का टाइम एग्जाम में नहीं होता है कि पेन और पेपर से नोट्स बनाओ, तो इसीलिए आपको माइंड में ही नोट्स बनाने की क्या की पॉइंट्स है। Then मेरा स्टेप टू आता है रीड the question. अब मुझे क्वेश्चन पूरा का पूरा रीड करना है जिससे मुझे ये आइडिया लग पाए कि मेरे से पूछा क्या गया है, वहां पे कोई एथिकल प्रॉब्लम है, कोई बिजनेस केस स्टडी है, कोई एक्सपेंशन रिलेटेड है या कोई नंबर्स रिलेटेड क्वेश्चन है, किस टाइप का क्वेश्चन है। Then मेरा ऑप्शन थ्री आता है एनालाइजिंग the option, और ये सबसे ट्रिकी पार्ट होता है पूरे के पूरे Decision Making का, ठीक है। अब एनालाइजिंग the options मैं इसलिए बोल रहा हूं इंपॉर्टेंट आपके लिए क्योंकि भाई ये जो सेक्शन होता है ना, ये ग्रे सेक्शन होता है। ग्रे का क्या मीनिंग हुआ कि भाई जब आप क्वांट्स करते हो, आप वर्बल करते हो, आपको पता होता है ये एक ऑप्शन सही है, ये तीन ऑप्शन, ये चार ऑप्शंस गलत हैं। लेकिन Decision Making में ऐसा नहीं होता, कोई भी ऑप्शन पूरा सही पूरा गलत नहीं होता, सारे के सारे ऑप्शंस ग्रे होते हैं। कोई ऑप्शन ज्यादा सही होता है, कोई ऑप्शन कम सही होता है। तो आपको जो पिक करना है वो क्या करना है, वो best shade of grey pick करना है। और यहीं पे चैलेंज क्रिएट होता है। आप जब ऑप्शंस रीड करते हो आपको लगता है ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, और आप इंस्टिंक्ट के बेसिस पर आंसर टिक कर देते हो जिसकी वजह से वो गलत हो जाता है, ठीक है। तो आपको सारे के सारे ऑप्शंस को एनालाइज करना होता है और बेस्ट शेड ऑफ ग्रे को पिक करना है। उसके बाद एलिमिनेटिंग the options. हम लोगों के सामने कुछ ऑप्शंस ऐसे होते हैं जो बहुत क्लोज होते हैं, लेकिन उनको भी जब आप ध्यान से रीड करोगे ना तो उनमें कुछ सटल डिफरेंसेस होंगे। मतलब क्या कोई ऐसा डेटा दे रखा है जिसकी बात ही नहीं हो रही है केस स्टडी में, क्या कोई ऐसा डेटा है जो आप अपने माइंड में एजम्पशन ले सकते हो बट क्वेश्चन ये बात नहीं बोल रहा, तो ऐसे ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है। और लास्ट में हमने अपना जो आंसर सेलेक्ट किया उसको वेरीफाई करना है। अगर वो हमारी केस स्टडी के साथ वेरीफाई हो गया है और वो एक प्रॉपर डिसीजन है तो मैं उस क्वेश्चन को मार्क कर दूंगा। तो ये फाइव स्टेप प्रोसेस है जो मैं Decision Making के लेक्चर्स में पढ़ाता भी हूं। तो अगर आपको ये पूरा सैंपल लेक्चर चाहिए कि किस तरह से क्वेश्चंस को अप्रोच किया जाता है, क्या मेरी स्ट्रेटजी रहती है, तो नीचे कमेंट कर देना। एक full fledged around one hour की मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा जिसमें काफी सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रॉब्लम्स मैं आपके साथ डिस्कस कर लूंगा, ठीक है। अब अगर आप इसकी फुल फ्लेजेड preparation करना चाहते हो तो उसके लिए हमारा क्रैश कोर्स भी लॉन्च हो रहा है जिसमें भाई आपको to the point XAT related पढ़ाया जाएगा, वर्बल का भी, क्वांट्स का भी, Decision Making का भी, एलआरडीए का भी और जीके का भी। तो हंड्रेड प्लस आवर्स के आपको वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं जिसमें आपका पूरा syllabus in and out cover हो जाता है, पूरा का पूरा XAT syllabus cover होगा। इसके साथ ही फाइव फुल लेंथ मॉक्स आपको मिलेंगे जिसमें लेटेस्ट पैटर्न पे होंगे विद सॉल्यूशन एनालिसिस। इसके साथ ही 10 आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएंगे, क्योंकि XAT की अगर Decision Making की प्रैक्टिस करनी है तो प्रीवियस ईयर के पेपर जरूर सॉल्व करने चाहिए, सो that आपको क्लियर कट आइडिया हो जाए। टॉपिक वाइज टेस्ट मिल जाते हैं आपको, ताकि आप एडिशनल प्रैक्टिस कर पाए। ये कोर्स जो है ये स्पेशली डिजाइन किया गया है XAT aspirants के लिए। तो अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हो तो भाई हमारी वेबसाइट Studybuzz dot co dot in पे जा सकते हो। अदरवाइज हमारा व्हाट्सएप नंबर है double nine five eight nine three double seven zero five, इस पे भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। पूरे कोर्स का जो फीस स्ट्रक्चर है that is 4000, जिसमें आपका भाई पूरे पूरे वीडियो लेक्चर्स, आपकी ई बुक्स, आपकी टेस्ट सीरीज, आपके प्रीवियस ईयर, सब कुछ आपका इंक्लूडेड रहने वाला है। अगर आप इस क्रैश कोर्स की डिटेल्स देखते हो तो आपको 100 आवर्स के वीडियो लेक्चर मिलते हैं, जो आप किसी भी एक डिवाइस, चाहे वो अपने लैपटॉप या फोन में चला सकते हो। 4 आपको इंटरेक्टिव ई बुक्स मिल जाती हैं, जिसमें आपकी Decision Making की एक ई बुक होती है, क्वांट की एक ई बुक होती है, लॉजिकल रीजनिंग की एक ई बुक होती है, वर्बल का प्रैक्टिस कंटेंट होता है, जीके की बुक्स होती है, टॉपिक वाइज टेस्ट मिल जाते हैं एंड आपको प्रीवियस ईयर और मॉक्स भी प्रोवाइड हो जाते हैं। तो वीडियो लेक्चर्स आपको पता है, आपने काफी सारे लेक्चर्स देखे हैं, बुक्स किस तरह की है, पोर्टल किस तरह का है, किस तरह के मॉक्स है, वो आप यहाँ पे देख लो। तो भाई जो आपको पोर्टल का यूजर आईडी और पासवर्ड मिलता है उसके थ्रू जैसे आप लॉगिन करते हो तो आपके पास ई बुक्स का ऑप्शन होता है, मॉक्स का ऑप्शन होता है एंड प्रीवियस ईयर पेपर का ऑप्शन होगा। जब आप ई बुक पे क्लिक करोगे तो इस तरह के आपकी ई बुक्स ओपन हो जाएंगी। यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये XAT की Decision Making की ई बुक है। ये बहुत ही इंटरेक्टिव और to the point XAT exam के लिए बनाई गई है, जिसमें आप देख सकते हो काफी सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन है। तो जब आप कोई वीडियो लेक्चर देखते हो, उस वीडियो लेक्चर को देखने के बाद आपको ई बुक से प्रैक्टिस कर लेने हैं क्वेश्चंस और टू the point आपका वो टॉपिक कवर अप हो जाता है। तो आप जैसे ही ये क्वेश्चंस अप्रोच करोगे, इनके सॉल्यूशन के लिए आपको कहीं नहीं जाना, आपको सिर्फ यहाँ क्लिक करना है, क्लिक here for solutions, आपके सामने डिटेल सॉल्यूशन भी आपके मिल जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से Decision Making की हमने ई बुक तैयार करी है। Then अगर मैं बात करूं तो आपके सामने XAT की जीके की गाइड है। हमें पता है जीके का जो स्कोर है वो कट ऑफ में काउंट नहीं होता, लेकिन हमें अपीयर करना है तो XAT related question आप यहाँ देख पा रहे हो, जैसे हिस्ट्री हो गया, हिस्ट्री के बाद आप यहाँ पॉलिटी देख पा रहे हो और किसी के भी सॉल्यूशन देखने हैं, अगेन सिर्फ आपको सिंगल क्लिक करना है, आपके सामने डिटेल सॉल्यूशन अवेलेबल हो जाते हैं। पूरा आप यहाँ पे कंटेंट भी चेक कर सकते हो, कौन कौन सी चीजें, business awareness, current affairs, miscellaneous, science and technology, सारी चीजें आपको टू the point मिल जाती है। सिमिलरली अगर मैं XAT की क्वांट एंड डीआई की बुक की बात करूं तो आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे आप वीडियो लेक्चर अपना फिनिश करो, यहाँ पे बुक पे आओ और बुक पे आप अपने प्रैक्टिस कर सकते हो एडिशनल। यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन दिख जाते हैं सारे के सारे XAT oriented. आप यहाँ पे सॉल्यूशन पे क्लिक करते हो, डिटेल सॉल्यूशन भी आपके सामने हर एक क्वेश्चन का अवेलेबल हो जाता है। आपको टेबल ऑफ कंटेंट चेक करना, आप यहाँ पे सारे टॉपिक देख सकते हो। उसके बाद आप डीआई या किसी भी टॉपिक के प्रैक्टिस कर सकते हो, वो भी बिल्कुल सिंगल क्लिक के साथ। तो बिल्कुल इंटरेक्टिव तरीके से ई बुक बनाई है। इसी तरह से वर्बल और लॉजिकल एबिलिटी की ई बुक है, अगेन XAT oriented, जहां पे आप उसी टाइप के क्वेश्चन देखोगे जैसे आपको XAT exam में देखने को मिलते हैं। और अगेन आप यहाँ पे डायरेक्टली अपना सॉल्यूशन चेक करना हो तो क्लिक करो, डायरेक्ट सारे सॉल्यूशन आ जाते हैं। टेबल ऑफ कंटेंट आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, आरसी हो गया, para completion, para jumble, error identification, जो जो टॉपिक्स आपके XAT में आते हैं वो सारे हमने यहाँ पे कवर अप कर लिए हैं। इसके बाद जब आप पोर्टल पे वापस आओगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर का टैब है। यहाँ पे आपको national level full length mocks मिल जाते हैं XAT के लेटेस्ट पैटर्न पे। इसके साथ भाई जब आप प्रीवियस ईयर पेपर पे जाते हो तो सारे प्रीवियस ईयर पेपर आपको देखने को मिल जाते हैं इन द मॉक फॉर्म। तो इनको आप सबमिट करोगे तो चाहे आपका मॉक टेस्ट हो चाहे प्रीवियस ईयर पेपर हो, डिटेल्ड एनालिसिस और सॉल्यूशन आपके सामने आ जाता है। आप कंपेयर कर सकते हो क्या सही था क्या गलत था, जिससे आपकी प्रिपरेशन बहुत बेटर तरीके से कंप्लीट हो पाती है। तो अप्रोच आपके सामने क्लियर हो चुकी है। आप सबसे पहले वीडियो लेक्चर देखोगे, फिर ई बुक पे जाके प्रैक्टिस कर लोगे जो भी डिफिकल्ट टॉपिक्स आपको लग रहे हैं, एंड then उसके बाद आप मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर पेपर कर लोगे, जिससे आपका फाइनल ब्रश अप हो जाएगा। तो I hope आपको पूरा का पूरा पोर्टल समझ में आ गया है। अब अगर मैं आपको प्लानर की बात करूं तो बैच सेकंड दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। To the point XAT oriented पढ़ाई होगी। आपको डेली बेसिस पे सिक्स टू एट आवर्स अपने डिवोट करने होंगे, तब जाके हम वन मंथ में उस लेवल की प्रिपरेशन कर पाएंगे जब हम एक्सएलआरआई क्रैक कर दें। तो सबसे पहले हम लोग डायग्नोसिस मॉक लिखेंगे, उसके बाद भाई यहाँ पे आरसी कॉन्सेप्ट का वीडियो देखेंगे, इधर क्वांट में टाइम एंड वर्क का वीडियो देखेंगे, इधर हम मॉक लगाते रहेंगे। पहले हम प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कर लेंगे, उसके बाद हम फुल लेंथ मॉक सॉल्व करेंगे। यहाँ पे आपको Decision Making का वीडियो लेक्चर वन देखना है, video lecture two, video lecture three, video lecture four. इधर आपके क्वांट्स के लेक्चर चल रहे हैं, profit and loss, arithmetic section, फिर उसके बाद नंबर सिस्टम, देन ज्योमेट्री। इधर आपकी जीके की वीडियोस हैं, जनवरी की करंट अफेयर की वीडियो, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ताकि आपका जीके का सेक्शन भी अच्छा हो जाए। देन आपका यहाँ पे स्टैटिक जीके है। उसके बाद आपके यहाँ पे लेक्चर चल रहे हैं Decision Making six, Decision Making seven. इधर आपका ग्रामेटिकल एरर के क्वेश्चन चल रहे हैं, वर्बल एबिलिटी चल रहा है, एंड देन आपका Decision Making टेन तक लेक्चर्स हैं। देन जो भी वीडियो लेक्चर आप देख रहे हो, बुक पे जाओ, अपनी ई बुक में वहां पे प्रैक्टिस करो, आपका वो टॉपिक जो है डन एंड डस्टेड होता रहेगा। इसी तरह से आपका क्वांट्स में यहाँ पे एल्जेब्रा आ गया है, देन आपका मॉडर्न मैथ्स आ गया है, और इधर आप पूरा स्टैटिक जीके कवर कर लोगे। देन एंड में हम लोग यहाँ पे XAT मॉक वन टू थ्री करेंगे, फोर फाइव करेंगे। उसके बाद आप लास्ट के वन टू डेज फाइनल रिवीजन करो एंड सेकेंड जनवरी को फुल एफर्ट्स के साथ इस एग्जाम के लिए आप रेडी हो चुके होगे। तो पूरा का पूरा एक डिटेल स्ट्रक्चर्ड प्लान है जिससे आप अपनी पूरी तैयारी कर सकते हो। एंड यही रीजन है कि काफी सारे बच्चों ने यहां से टॉप भी किया, अच्छे कॉलेज में गए भी हैं। तो अगर आप देखोगे मयंक 99.69 percentile, आशीष 99.65, सक्षम 98.88, मयूर 98.02, देन इसी तरह से 97.63, 97.59, 96.13, 96.8, 95.2, इस तरह की टॉप परसेंटाइल बच्चों की आती है। तो अगर आप भी एक सीरियस एस्पिरेंट हो तो XAT के लिए भाई तैयारी स्टार्ट कर दो। पूरी की पूरी भाई आपको स्ट्रेटजी मैंने Decision Making बता दी है, क्वांट्स वर्बल मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी, जैसा कैट का सिलेबस रहता है उस टाइप का रहेगा। वर्बल में आपको कुछ वोकैबुलरी ग्रामर रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एंड साथ में प्रीवियस ईयर पेपर और मॉक सॉल्व करते रहो, काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। So all the very best, thank you so much and take care.